नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study 99 percent YouTube channel पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको त्रिकोणमिति अनुपातों के मान निकालना सिखाऊंगा। तो देखिए, यहाँ पर दिया गया है कोण, कोण में लिखा गया है जीरो अंश, तीस अंश, पैंतालीस अंश, साठ अंश, नब्बे अंश, और यहाँ पर लिखा गया है sine, cos, tan, cot, sec, cosec. अगर आपसे पूछा जाए साइन जीरो अंश का मान कितना होता है, साइन तीस अंश का मान कितना होता है, साइन पैंतालीस अंश का मान कितना होता है, तो इसको बहुत ही आसान तरीके से आप याद कर सकते हैं। सबसे पहले बस आपको क्या करना है, एक का याद कर लेना है, साइन का। साइन का याद कर लेंगे, साइन जीरो अंश का मान, साइन तीस अंश का, साइन पैंतालीस अंश का। उसके बाद आपको सबका याद हो जाएगा, कास का, कास जीरो का, कास तीस का, कास पैंतालीस का। तो देखिए कैसे याद करते हैं। सबसे पहले मैं इसको लिखवा दे रहा हूँ, उसके बाद याद करने का तरीका बताऊंगा। तो साइन जीरो अंश का मान होता है जीरो, साइन तीस का मान होता है एक बटा दो, और साइन पैंतालीस का मान होता है एक बटा कड़ी में दो, और साइन साठ का मान होता है कड़ी में तीन बटा दो, ठीक है, और साइन नब्बे का मान होता है एक। अब देखिए आपको कास का निकालना है, कास जीरो अंश का मान, तो आपको क्या करना होगा, इसी को रख देना है, इसी को इस जो यहाँ पर लिखा गया है इस तरह इसको उल्टा करके लिख देना है। तो क्या करेंगे, कास जीरो अंश का मान निकालना है तो लिख देंगे एक, ठीक है। फिर कास देखिए, फिर कास तीस का आपको पता करना है, कास तीस अंश का कितना मान होगा, तो इसको लिख लेना है कड़ी में तीन बटा दो को, यहाँ पर कड़ी में तीन बटा दो। अब देख अब देखिए, अब आपको कास पैंतालीस अंश का मान निकालना है तो क्या करना है, अब पहले तो इसको लिखे थे, फिर इसको लिखे थे, अब क्या करना है, आपको इसको लिख देना है, यहाँ पर हो जाएगा एक बटा के कड़ी में दो। कास पैंतालीस अंश का मान कितना हुआ, एक बटा कड़ी में दो। अब आपको कास साठ अंश का मान पता करना है यहाँ पर, तो कास साठ का मान पता करने के लिए क्या करेंगे, अब इसको लिखेंगे, ठीक है, तो हो जाएगा यहाँ पर एक बटा दो, ठीक है। अब उसी तरह कास नब्बे का, कास नब्बे का इसको लिख दीजिए जीरो। सेम इसी चीज़ को क्या करना है, इस तरह पलट कर लिख देना है, ठीक है। टेन का पता करने के लिए क्या करेंगे, सबसे पहले आपको देखिए दोस्तों, टेन थीटा बराबर होता है, टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कास थीटा, ठीक है। तो इसके लिए आपको क्या करना होगा, इस यहाँ पर साइन थीटा हो जाता है, टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटा कास थीटा, यानी कि थीटा तो वही है, तो क्या करना होगा, इसमें इससे भाग देना होगा, ठीक है। तो टेन थीटा का मान पता चल जाएगा। तो क्या करेंगे, जीरो में एक से भाग देंगे तो कितना आएगा आपका, जीरो आ जाएगा, ठीक है। जब जीरो में किसी संख्या से भाग दिया जाता है तो जीरो आता है, ठीक है, इसको याद रखिए। तो हो जाएगा टेन जीरो अंश का मान हो जाएगा जीरो। फिर देखिए यहाँ पर टेन तीस का पता करते हैं, तो क्या करना होगा आपको, इसमें इससे भाग देना होगा, क्योंकि टेन थीटा बराबर होता है साइन थीटा बटा कास थीटा, तो एक बटा दो में एक बटा दो में भाग दे लेंगे आप कड़ी में तीन बटा दो से। तो देखिए यहाँ पर जो यहाँ पर हर में है एक कट जाएगा आपस में, आपका बचेगा एक बटा कड़ी में तीन। तो यहाँ पर लिखेंगे एक बटा कड़ी में तीन। अब देखिए यहाँ पर है टेन पैंतालीस अंश का मान, सेम उसी वही काम करना है, इसमें आपको इससे भाग दे देना है। तो कड़ी में दो, कड़ी में दो कट जाएगा आपस में, बचेगा आपका एक, टेन पैंतालीस का मान हो जाएगा एक। अब देखिए टेन साठ का, तो इसमें भी भाग दे लेते हैं हम लोग, कड़ी में तीन बटा दो में एक बटा दो से इसे दो से दो कट जाएगा, बचेगा आपका कड़ी में तीन। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए टेन नब्बे अंश का मान कितना होगा, तो टेन नब्बे अंश का मान निकालने के लिए आपको एक में जीरो से भाग देना होगा। तो जब देखिए जब एक में जीरो से भाग देंगे तो आपका आएगा अनंत, इन्फिनिट। ठीक है, जब किसी भी संख्या में जीरो से भाग दिया जाता है तो अनंत आता है, और जब किसी, जैसे यहाँ पर मैंने बताया कि जीरो में किसी संख्या से भाग देंगे तो जीरो आएगा, और वही जब यहाँ पर कोई संख्या रहेगी एक दो तीन चार और उसमें जीरो से भाग देंगे तो अनंत आएगा। ठीक है, तो यहाँ पर कितना आएगा, अनंत लिख देंगे इन्फिनिट। अब आपको क्या करना है दोस्तों, यहाँ पर देखिए अब आपको काट का पता करना है। काट जीरो अंश, काट तीस अंश, काट पैंतालीस अंश, काट साठ अंश, काट नब्बे अंश। तो देखिए टेन का उल्टा होता है काट, टेन का उल्टा होता है काट। तो क्या करेंगे, टेन का उल्टा कर देंगे काट, तो जीरो है, जीरो का उल्टा होगा तो क्या होगा, जीरो, जीरो के नीचे तो एक छुपा रहता है, तो जीरो के नीचे एक छुपा है, यहाँ पर समझिए जीरो के नीचे एक छुपा है, तो इसका उल्टा करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक बटा जीरो। अब एक में जीरो से भाग देंगे तो आपका कितना आएगा, इन्फिनिट, तो यहाँ पर लिखेंगे अनंत। ये आपको समझने की चीज़ है बस, ठीक है, समझ जाइए, अपने से आप निकाल लेंगे सभी मानों को। अब यहाँ पर देखिए काट तीस अंश का कितना होगा मान, काट तीस अंश का, तो यहाँ पर एक टेन का एक बटा कड़ी में तीन, इसी का उल्टा होता है काट का मान, तो इसी को उल्टा कर दीजिए तो हो जाएगा कड़ी में तीन। ठीक है, यहाँ पर देखिए काट पैंतालीस अंश का मान क्या होगा, तो टेन का है, टेन पैंतालीस का मान एक है, तो इसका उल्टा करेंगे तो एक बटा एक को क्या लिख सकते हैं, एक बटा की एक, यही उल्टा होगा तो एक ही आएगा ना, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका एक। फिर देखिए यहाँ पर एक कड़ी में तीन, कड़ी में तीन का उल्टा करेंगे तो इसके नीचे एक छुपा है तो ये हो जाएगा एक बटा कड़ी में तीन। ठीक है, यहाँ पर है इन्फिनिट, ठीक है, टेन इन्फिनिट, इन्फिनिट का उल्टा होता है जीरो, तो यहाँ पर हो जाएगा आपका काट नब्बे का मान जीरो। अब देखिए यहाँ पर सेक का मान निकालना है आपको, तो सेक जो होता है, जो सेक होता है एक कास का उल्टा होता है। ठीक है, कास का उल्टा सेक होता है, यहाँ पर देख लीजिए कास का उल्टा सेक, टेन का उल्टा काट और साइन का उल्टा होता है कोसेक। ठीक है, इसको ध्यान से देख लीजिए आप, साइन का उल्टा कोसेक, टेन का उल्टा काट, कास का उल्टा सेक। अब क्या करना है, सेक का निकालना है तो आपको क्या करना होगा, कास वाले का उल्टा करना होगा, तो एक का उल्टा करेंगे तो कितना आएगा, एक। यहाँ पर देखिए अब इसका उल्टा करना है, कड़ी में तीन बटा दो को, तो उल्टा हो जाएगा दो बटा कड़ी में तीन।
अब देखिए इसको उल्टा करिए एक बटा कड़ी में दो को, तो हो जाएगा क्या, कड़ी में दो। अब यहाँ पर एक बटा दो को उल्टा करिए तो हो जाएगा एक बटा दो का उल्टा दो, ठीक है। यहाँ पर देखिए जीरो है, जीरो का उल्टा होता है इन्फिनिट, तो यहाँ पर लिख देंगे इन्फिनिट। अब क्या करना है आपको, कॉस का पता करना है, कॉसेक का। कॉसेक का उल्टा, कॉसेक का पता करने के लिए क्या करना होगा आपको, साइन का उल्टा करना होगा। देखिए साइन जीरो है, जीरो का उल्टा होता है इन्फिनिट, तो यहाँ पर लिख देंगे इन्फिनिट। अब देखिए यहाँ पर एक बटा दो का उल्टा करना है, तो एक बटा दो का उल्टा करेंगे तो हो जाएगा दो, ठीक है। अब उसी तरह एक बटा कड़ी में दो का उल्टा करना है, एक बटा कड़ी में दो का उल्टा करेंगे तो क्या होगा, एक बटा दो का उल्टा करेंगे तो हो जाएगा कितना, एक बटा इसका उल्टा करना है आपको एक बटा कड़ी में दो का, तो इसका उल्टा करेंगे तो हो जाएगा कड़ी में दो, तो यहाँ पर लिखेंगे कड़ी में दो। फिर उसी तरह इसका उल्टा करिए तो हो जाएगा दो बटा कड़ी में तीन, ठीक है। फिर एक का उल्टा करिए, एक का उल्टा कितना होता है एक। तो दोस्तों इस तरह सभी त्रिकोणमिति अनुपातों का मान निकाल सकते हैं आप। मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को ज़रूर पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।